Hello and welcome friends, आज का हमारा टॉपिक है अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस। इसमें हम बाघों से संबंधित जो प्रोजेक्ट चल रहा है भारत में उसकी बात करेंगे और भारत में कितने टाइगर रिजर्व हैं, कहाँ टाइगर सबसे ज़्यादा है, कहाँ कम है, इन सब के बारे में बात करेंगे। तो अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस क्यों मनाया जाता है? तो बाघों के संरक्षण के लिए, कंजर्वेशन ऑफ टाइगर्स के लिए मनाया जाता है। कब से? 2010 में हुए सेंट पीटर्सबर्ग सम्मेलन के बाद से हर साल 29 जुलाई को 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है। इस बार की थीम क्या है अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस की? तो इस बार की थीम है their survival in our hands, उनकी उत्तरजीविता हमारे हाथों में, ये इस बार की थीम है। तो भारत में टाइगर प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था 1973 में, 1973 में। अगर डेट पूछ ले तो प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ था 7 अप्रैल 1973। इस समय मुख्यमंत्री सॉरी प्रधानमंत्री कौन थी इस समय? इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी इस समय प्रधानमंत्री थी। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर का जनक किसे कहा जाता है? प्रोजेक्ट टाइगर का जनक किसे कहा जाता है? तो कैलाश सांखला को। किसे कहा जाता है? कैलाश सांखला को। वर्तमान में भारत में सबसे ज़्यादा टाइगर पाए जाते हैं विश्व में, मतलब अगर वर्ल्ड लेवल पे बात करें, वैश्विक स्तर पर भारत में सबसे ज़्यादा टाइगर पाए जाते हैं। भारत में कुल टाइगर की संख्या है उनतीस सौ सड़सठ, जो 2018 का सेंसस है, जिसकी रिपोर्ट 2019 में आई थी। तो 2018 के सेंसस के अकॉर्डिंग, मतलब बाघ जनगणना 2018 के अनुसार भारत में उनतीस सौ उनहत्तर, सड़सठ नहीं उनहत्तर, नाइनटीन सिक्सटी नाइन टाइगर्स हैं। अब तो बढ़ के कुछ ज़्यादा ही हो गए, 3000 से ऊपर हो गए, लेकिन 2018 का सेंसस ही पूछा जाएगा एग्जाम में आपसे, ठीक है। भारत में टाइगर रिजर्व कितने हैं? तो बावन। भारत में बावन टाइगर रिजर्व हैं। अभी हाल ही में रामगढ़ विषधारी को, किसे? रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य को बावनवा टाइगर रिजर्व बनाया गया। तो भारत में कुल कितने टाइगर रिजर्व हैं? बावन।
अभी तो हमने विश्व स्तर बताया आपको कि विश्व स्तर पर सबसे ज़्यादा बाघ भारत में पाए जाते हैं। अब भारत की बात कर लें कि किस राज्य में सबसे ज़्यादा बाघ पाए जाते हैं, तो भारत के मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। इससे पहले कर्नाटक था, लेकिन 2018 की रिपोर्ट में वापस से मध्य प्रदेश Tiger State बन गया। उसके बाद कर्नाटक का स्थान आता है, कर्नाटक के बाद उत्तराखंड, कर्नाटक के बाद उत्तराखंड। और सबसे कम टाइगर कहाँ पाए जाते हैं? तो गोवा, गोवा से ज़्यादा किसमें? झारखंड, झारखंड से ज़्यादा छत्तीसगढ़ में। सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में, सबसे कम गोवा में पाए जाते हैं। तीन ऐसे टाइगर रिजर्व हैं जहाँ पर कोई भी टाइगर नहीं है। 2011, 2018 की रिपोर्ट की बात कर रहे हैं तो 2018 के सेंसस के अनुसार तीन ऐसे टाइगर रिजर्व हैं जहाँ पर एक भी टाइगर नहीं है। तो कौन कौन से हैं? बुक्सा, पलामू और डम्फू। बुक्सा, पलामू और डम्फू, ये तीन टाइगर रिजर्व ऐसे हैं, इनमें एक भी टाइगर नहीं है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा कहाँ है? मध्य प्रदेश में, सबसे कम गोवा में। और तीन टाइगर रिजर्व ऐसे हैं जहाँ पर एक भी टाइगर नहीं, टाइगर नहीं है, बुक्सा, पलामू और डम्फू। ठीक है, भारत की जो 2018 की बाघ जनगणना हुई थी वो सबसे बड़ी सबसे बड़ी बाघ जनगणना थी, जिसका नाम Guinness book of world record में भी दर्ज हुआ है। ठीक है, और 2018 के सेंसस की बात करें तो छत्तीसगढ़ एंड मिजोरम दो ऐसे राज्य हैं जहां पर टाइगर की संख्या में कमी आई है, और उड़ीसा ऐसा राज्य है जहां पर टाइगर बराबर बने हुए, मतलब टाइगर में कोई भी बदलाव टाइगर की संख्या में नहीं आया है। छत्तीसगढ़ और मिजोरम में कमी आई है और उड़ीसा जैसा की तैसा बना हुआ है, बाकी में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। ठीक है, तो ये था टाइगर से आ, टाइगर सेंसस भी बताया मैंने आपको, और टाइगर डे क्यों मनाया जाता है वो भी बताया। ठीक है, टाइगर डे का एक लक्ष्य और था कि जो 2002 में 2010 में सेंट पीटर्सबर्ग सम्मेलन हुआ था, उसमें कहा गया था कि 2022 तक बाघों की संख्या को डबल करना। कितना करना? 2022 तक बाघों की संख्या को दोगुना करना। जी, सेंट पीटर्सबर्ग में जो घोषणा हुई थी उसमें लक्ष्य निर्धारित किया गया था। ठीक है, तो ये था टाइगर डे के बारे में और भारत में कितने टाइगर रिजर्व हैं उसके बारे में बताया मैंने आपको। 2018 का सेंसस का ओवरव्यू दिया, तो इसमें अब इससे संबंधित कोई क्वेश्चन आएगा तो आप कर पाएंगे आराम से, ठीक है। इस इस पॉइंट को ज़्यादा याद रखना आपको, सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश, सबसे कम गोवा और तीन टाइगर रिजर्व जिसमें कोई टाइगर नहीं है। ये सब बातें 2018 के सेंसस पे हैं। अब नेक्स्ट सेंसस 2022 में होगा, तब क्या आएंगे सेंसस में, क्या डाटा आता है वो उस समय देखा जाएगा।